दोस्तों, जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख सकते हो, ये अभी अभी आई हुई न्यूज़ है और ये न्यूज़ के अंदर ये क्लियरली बताया गया है कि ये महीने में चाइना ने गोल्ड के रिजर्व को नहीं बढ़ाया है। चाइना लगातार 18 महीने गोल्ड के रिजर्व को बढ़ाते आ रहा था, यानी कि चाइना ने लगातार 18 महीने गोल्ड के अंदर खरीदारी की थी। और आप देख सकते हो ये न्यूज़ ये क्लियर बता रही है कि चाइना ने अभी गोल्ड को खरीदना बंद कर दिया है, उन्होंने गोल्ड का रिजर्व बढ़ाना बंद कर दिया है और ये न्यूज़ गोल्ड के लिए खराब संकेत है। गोल्ड के लिए ये न्यूज़ खराब क्यों है ये आपको पता होगा अगर आप हमारे वीडियोस को रेगुलरली देखते हो। मैंने आपको मेरे वीडियो से लगातार दिखाया था कि चाइना लगातार गोल्ड के अंदर खरीदारी कर रहा है और चाइना गोल्ड के रिजर्व को बढ़ा रहा है। और हमने आपको ये क्लियरली दिखाया था कि चाइना का गोल्ड रिजर्व जिस तरह से ऊपर जा रहा है उसी के साथ गोल्ड की कीमतें भी ऊपर जा रही है और आप अभी वीडियो के अंदर इसे देख रहे हो। और इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि अगर चाइना ने गोल्ड की खरीदारी बंद कर दी है तो ये न्यूज गोल्ड के ऊपर शॉर्ट टर्म में एक बड़ा इंपैक्ट जरूर डालेगी, क्योंकि गोल्ड की कीमतें चाइना की खरीदारी की वजह से ही ऊपर जा रही थी। और अगर चाइना ने अभी गोल्ड की खरीदारी रोकी है तो इससे गोल्ड की कीमतों में एक गिरावट जरूर दिख सकती है। और आप देख सकते हो ये न्यूज जैसे ही आई है गोल्ड के अंदर किस तरह की बड़ी गिरावट आई है। मैं आपको मेरे पिछले दो हफ्तों के वीडियो से लगातार बता रहा हूं कि आने वाले हफ्तों में गोल्ड सिल्वर के अंदर करेक्शन एंड कंसोलिडेशन होने वाला है। मैंने मेरे दो हफ्तों के वीडियो से आपको लगातार बताया है कि गोल्ड और सिल्वर के अंदर मुझे लगता है अगले तीन से चार महीने कंसोलिडेशन हो सकता है और ये न्यूज इसे ही कंफर्म करती है। तो दोस्तों आप देख सकते हो मैं आपको किस तरह का एनालिसिस मेरे वीडियो से देता हूं। चलो ये वीडियो को मैं 1500 लाइक्स का टारगेट रखता हूं। चलो देखते हैं क्या आप मेरे ये वीडियो को 1500 लाइक्स दे पाते हो कि नहीं। दोस्तों आपके सामने है मैं आपको किस तरह की जानकारी मेरे वीडियो से प्रोवाइड करता हूं। मैं आपको लगातार बता रहा था कि अगले तीन से चार महीने गोल्ड के अंदर करेक्शन एंड कंसोलिडेशन हो सकता है और चाइना ने जो गोल्ड को खरीदना बंद किया है ये न्यूज यही बता रही है कि इसकी पॉसिबिलिटीज अभी बहुत ज्यादा है।